हेलो एव्रीवान वेल्कम बाक तो सुक्षा माम की क्लास्स आई होब यू आ दोएंग ग्रेट एंड प्रिपेरिग वेल फॉर अपकमिंग बाय मंथली एग्जाम एह जो वीडियो है है मेरे क्लास 10 दे बचियां ली है सब्जेक्ट है इंग्लिश एह जो पेपर तानों नजर आ रहे है एक तरह दा प्रेक्टिस पेपर या सेंपल पेपर तुसी नू कह सकते हो एह 40 माक्स था है ठीक है जी में ताड़ा स्ट्रक्चर है कोशन पेपर दा उसी अकॉर्डिंग लिए सेंपल पेपर नू त्यार कीता गया है सो अधर तुसी प्रेक्टिस कर सको ते अपनी प्रेपरेशन कर सब्सक्राइब को अधर वेरी वेस्ट आई होब तानू है पूरा पेपर आंदा होएगा ते मेरे अंसर देन तो पहला ही तुसी अंसर लेख लोगे सो लेट्स स्टार्ट क्लास 10th सब्जेक्ट इंग्लिश बाय मंतली एप्रल मैं मार्क्स टोटल ने 40 सेक् एक कोशन्स तुसी अंसर करने ने मैं तानू एवी दसे ऐसी कि एदा फॉर्माट MCQ होएगा मतलब कि एदे विश तानू कोशन्स दे नालनाल अंसर ली ऑप्शन्स दे जानगे तुसी ऑप्शन्स दे विच्चो ही करेक्ट अंसर देना है रूल तानू पता ये कॉम्प्रि बॉच्च कर सकते हो उनू दुरू सकते हो तरड शी इस ग्रजूली वेकिंग अप हेर शी इस रफर्ट तो डैश पराग्राफ दे विच एक लाइन आ रही है शी इस ग्रैजूली वेकिंग अप ओदे विच शी कौन है शी किन्नू क्या गया है फोर्थ नेम टू प्लेसे विस्टेट बाय स्वामी विवेकानंद स्वामी विवेकानंद द्वारा विस्टेट मतलब की को केडि अदो स्वामी विवेकानंद जी ने अपना जो मैसिज है ओ केडे पूरे कौंटिनेंट दे विच फैलाया सी उनसी अपना पराग्राफ रीड कर दे हां ड्रदर्स एंड सिस्टर्स दि लॉंग नाइट इस एट लाज ट्रॉइंग तु अग्लोज प्रावो ते पैनो एदा मीनिंग है की जो साथ या राट सी लंबी है हुन खतम होन वाली है माइजरीज एंड सो अरोज आर डिसपेरी दुख तकलीफां सारियां हुन गायब हो रही है ने डिसपेर हो रही है आर्ज इस एस सेक्रेट कंट्री साथा जो देश है और बहुत ही तार्मिक देश है शीज ग्रैजुली वेकिंग अप थैंक्स टू दी फ्रेश ब्रीज ऑल सब्सक्राइब कोशना ऐसी शी इस ग्रैजुली वेकिंग अप किनो क्या गया है है गया गया है साधी कंट्री नू साधी कंट्री के डिया भी साधी कंट्री है इंडिया सो ऑप्शन ए इस यौर हांस are you prepared for all sacrifices for the sake of our motherland की अपने तर्थी दे लई जो भी सानु कुर्बानिया देनिया है या देनिया पैन गिया की तुसी ओधरली तेयार हो if you are जे तुसी हो then you can rid the land of poverty and ignorance फे तुसी अपने इस लैंड नू गरीबी तो ignorance तो पचा सकते हो इनू मुक्त करा सकते हो you should develop a strong physique तानू एक strong शरीरिक बल अपना बनाना पहेगा you should shape your mind through study and meditation तुसी अपने माइड नू की में shape करोगे study करके meditate करके त्यान लाके it's a question I see how can you shape your mind through study and meditation option A only then victory is art तद्धी जित सद्धी होएगी I loved my country dearly या I loved my motherland dearly before I went to America and England मैं अपनी तर्ती माँ नू बहुत प्यार करदा सी जदो मैं कित्थे नू निकलिया सी कित्थे गया सी अमेरिका ते इंग्लेंड ते गया सी सो कित्थे गयने हो अमेरिका ते इंग्लेंड option D आफ्टर माई रिटर्न जोग मैं वापस आया Every particle of the dust of this land seems sacred to me मैंनू अपने देश दा हर एक कन बहुत तार्मिक लगा ठीक है sacred लगा मैंनू जो भी कन डस्ट था सी गा Do you know who carried this message to the whole continent of Asia ता अनू पता है के इस message नू किन ने कैरी किता पूरे continent Asia the continent जो इड़ा स्वामी विवेकानन्द ने किता सी तो यह लाइन्स की दे बारे लिख्यां गईयाने इस रिटन बाए स्वामी विवेकानन्द जो उपर लाइन्स ने ठीक है नेक्स गम साड़ा पोस्टर कंप्रेंशन पोस्टर कंप्रेंशन है इन्नू समझ देयां डूनेट यह आइस अपनी अख्छानो दान करो किन्नू फॉर दी ब्लाइंट अन्ने लोकान जो लोग वेक नी सकते ओना एंड तो उना दी मदद करो कि ओश्ट दुनिया नू फेक सकते तस यह आइस विल सी इवन आफ्र यू विल भी नौ और एंच की होएगा ताड़ी अख्छा इस दुनिया ने ओधो वेक दिया रहन यह जा तुस्छी इस दुनिया तो जा चुके होगे पॉर इंपोर मेशन और इंपने इन तुसी लहनी है नों कोई डाउट है कॉंटक्ट यूर नेरेस्ट आइबेंक आयस्पस्टेलिट बढ़र की ऐनेस्ट दूसी ऑए बनेट कार सकते हो यहां यह आयस्पस्ट आई फॉस्ट एक्ट्र जुन्देने उनना आथिकम्ट्रेष सी महेंनों आंसर कर दिया कोश्रों करके बढूररी तर फॉट्र के लिए किसी करना है और किसी दी ऑप्शन है ब्लाइट व्लद डोनेशन ऑप्शन बीया डोनेशन ऑप्शनसी किने डिनेशन ऑप्शन दी ऑल अफ दी जफी और यह हो रही है अपनी जिंदगी जी पानगे, C, the world और दुनिया नू वेख पानगे, earn of their living और अपना रोजी रोटी कमा पानगे, any of these three, इनना दिना विचे कुछ भी हो सकता है, so passage चे लिख्या है, they can see the world, so option B is your answer, third, how can our eyes see even after we have left the world, options are by giving our eyes to a blind person, एक अंदे बंदे नू अपनी अख डोनेट करके, by taking care of eyes, अपनी अख त्यान रखके, C, both hands, B, D, neither A, nor B, option A, तो आदा answer आएगा, कि by giving our eyes to a blind person, ठीक है, fourth, how can we gain more information about eye donation, assist poster थे accordingly, कितो होर information ले सकते है, eye donation दे रिकाड़िं, option A, by connecting eye bank, option B, by connecting blood bank, option C, by connecting organ bank, option D, none of these three, option A is your answer, eye bank नो contact करके, and last is, which word is antonium of more, more than antonium की हुंदा है, antonium means opposite, more than antonium हुंदा है, less, so option B is your answer, section B तो अटा है, main course book चु, 4 questions ने, कोई तेने attempt करने ने, हर एक question दो marks था है, total तारदा, जो third question ने तारदा है, यह तारदा है गा है, 6 marks था, मैं चारो attempt कीते ने, so that तुसी में नालेनों revise कर सको, so let's start, कोशिश करना तुसी भी चारो attempt करो, जे एक विच गलती हो जावे, तार बाक्की तेन सही होनगे, तानू 6 marks थारदे, मेल जानगे, मैं थारदे marks नहीं कर्टनगे, question number one, where did the statue of the happy prince stood, stand, हुन जो सड़ा happy prince सीगा, ओधा statue किते खड़ा सी, the happy prince थो एक question आया है, and your answer is, it stood on a high column above the city, एक अपने शेर दे ओविच एक उच्चे कॉलम दे उपर खड़ा सी गा, second, how was the statue decorated, the statue नू कि में सजाया गया सी, the statue was covered with thin fine, thin leaves of fine gold, statue नू पतले पतले, सोने दे leaves तिनल कवर किता होया सी, it has bright sapphires for its eyes, eyes दे ली ओदे bright sapphires सी गया, there was a large ruby on its, swalt hilt, swalt the tip दे उपर, वड़ी जी एक ruby वी सी, third, what are machines doing for the humans, where the science is taking us chapter फिचो कोशन है, कि जो machines है साड़े humans लियो की कर रही है, machines have given humans abnormal power, इनने इंसानों नों एक तरां दी, अजीब औ ग्रीब, abnormal, जो कुद्रत दे अगेंस है, ओ पावर देती है, they are helping them in every field science, जो machines है साड़ी हर field दे विच हल्प कर रही है, they are working as man's slave, और साड़ा एक बुलामदी तरह साड़ा काम कर रही है, last is, what are the consequences of war, where the science is taking us to question आया है, कि लड़ाई दे की consequences हुंदे ने, अंत की हुंदा है, बाचु की हुंदा हुंदा हुंदा, war causes death and destruction, जो लड़ाई हो की कर दी हर जगा, death मतलब की लोग की मर्दे ने, विनाश हुंदा है, destruction हुंदी है, selfish traders hoards all food and people have to starve, जो साड़े selfish, जो बहुत दी कमीने, जो जो तरे ट्रेडर्स ने, जो सिर्फ अपने बारे सोच देने, अपने लिए सोच रहे ने, वो सारा खाना रोक लन देने, तो लोक्यान उन्हों स्टोर कर देने, ठीक है, तो लोक्यान उन्हों पुखा मर्ना पेंदा है, वो सक्दा है उन्हों उस टाइम तो जादा रेट लाके वेज देने, समझ रहे हो, तो ग्रीब बन्दा जो अल्रड़ी सब कुछ इदर तबाह हो चुके है, लोक्यों दे मार्चुके ने, उन्हों की में खाना खाएगा, तो पुखा मर्दा है, पुखा रहता है, इंग्लिश अप्लिमेंटर रेटर है, अज़े दे फिचो दो कोशन आंगे, सब्सक्राइब अचानक उन्हों एक बहुती तेज सफ्तार ते चालदा होया वाइकल ने उन्हों हिट कीता, ठीक है, जिदे कारण, इस एक्सिदे कारण ओधी रोष्णी चली गे, सेकेंड, वट दी ऑथर दो बिफॉर ही लोष्णी आईसाइट, ऑथर की कारण ओधी अख्धी रोष्णी जानतों पहले, सो दे ऑथर वास ओपेंटर, ओ एक पेंटर सी गा, यूस्ट ओपेंट पिक्चर बिफॉर ही लोष्ट इस आईसाइट, ओपिक्चर स्पेंट करण ओधी अपनी आईसाइट जानतों पहले, 5th read the stanza below and answer any two of the following question ठीक है stanza रुट करो कोई दो अंसर तुसी लिखने ने तिन्नों लिखो तो लो पता है कि पोव्म ते पोईट आंदा ही आंदा है पोव्म एक ही है character of a happy man by sir Henry Watton so first answer हो ही आएगा second what is the armor of a happy man एक happy man दा एक खुश बंदे दा आमर ओदा सुरक्षा का वज की हुंदा है the armor of the happy man is are his yeah is his honest thoughts ओदे honest इमान दा विचार ओदे armor है सुरक्षा का वज है what is the upmost skill of a happy man ओदी upmost skill सब तो वद्या skill ओदे विच की हुंदी है his upmost skill is his simple truth उसे चाही ही ओदा सब तो वड़ा skill है ठीक है जो सब तो best है next आगे साथी section C vocabulary है four marks दी है एदे आंसे सबसी नाल नान लिखांगे so let's start fill in the blanks with suitable words उन तानू options दिती हो ही है तूसे इन वे जो एक इत्ते लिखना है लता is my dash friend उन के डा आएगा dwer के d-e-a-r d-e-r dare थाड़ा animal है so d-e-a-r dare मतलब प्यारा ठीक है she gave dash to a baby girl b-i-r-t-h birth जनम देना जो टाड़ा b-e-r-t-h है ओ ट्रेंदा बर्थ होलता है use a falling idiom in your own sentences तो से sentence बनाने है in the ear ठीक है first idiom है in the ear sentence बनेगा the winning captain ठीक है जो captain जित क्या सीगा held the trophy उन्ने अपनी trophy की की थी उन्ने अपनी trophy हवा चे चुक की so he held the trophy in the ear ठीक है next is all in all sentence बनेगा all in all it was a great show तुसी मुवी भी लिख सकते हो play भी लिख सकते हो जो भी तुसी लिखना चाहूँ तुसी प्रेज करना चाहूँ थी ठीक है next comes section D grammar do as directed flint the blanks with suitable determiner determiner लाने ने Chandigarh is the capital of Punjab it is my favorite city it is my favorite city ठीक है flint the blanks with suitable preposition life is not a bed of roses but bed of thorns ठीक है next flint the blanks with suitable models he dash help you if you ask him he will help you if you ask him I dash like to have a cup of coffee I would like to have a cup of coffee and connectors लाने ने dash did I reach the station dash the train left no sooner did I reach the station than than the train left now next is your eighth question eighth सभी सतनू option दिती गई है तुसी यहाँ ते लेटर लिख सकते हो यहाँ एक paragraph लिख सकते हो topic है good manners मैं तानू दोनों करवादन नी है पंजाबी चे समझा देनी है जो तानू easy लगे तुसी उनू learn कर सकते हो ते accordingly तुसी exam विच attempt कर सकते हो पहले है साधी letter जो है you are Sonu and you live in 51st central town नंगल write a letter to your father who is away on a long tour giving him home news हुन तुसी आज्यूम करना है कि तुसी सोनू हो ते तुसी इस पत्ते ते रहनते हो ठीक है हुन ताटे पिता जी जो ने ओ लॉंग टूर ते बाहर गे हो है ने out of town गे हो है ने तुसी ओनन लेटर लिखके अपने कर्दी news ओननों दसनी है कि मैं लिखोगे पहले तुसी ओ अड्रेस लिखोगे जो तुम विद्दा क्या है डेट तुसी अपने साब ना पाओगे जो रड़ी एक्जाम डेट होएगी हुन तुसी फादर नों लिख रहे हो so that's why इथे आएगा dear father many things have happened since I wrote you last Bittu fell down the stairs and broke her leg first line लिखोगे कि पिता जी जो तुम विद्दा लेटर लिखी सी ओ तो बाद काफी चीजां होई याने Bittu जो सी ओ पॉड़ियां चोड़ देख गी तो ओने अपनी लथ तुड़वाली ओ उस टाइम सेंसलेस होगी सी भिहोश होगी सी ओनों हस्पताल लेके जाया गया चीक है ओनों कॉइट फिट है तंदृस्त है तानू चिंता करंदी लोड नहीं है मोहन से रिजल्ट वास आउट येस्टड़े ये गाट 700 मार्क्स ये शॉर तो गेट अ स्कॉलर्शिप ये वेरी हैपी अंकल करतार सिंग अलसो विस्टेड अस लास्ट वीक ये स्टेड विद अस फॉर टू डेज वी आल मिस यू बैडली प्लीज कम बैक होम सून हून नेक्स्ट जो बोहन है ओदा कल रिजल्ट आया सी ते ओनू किन्ने अंक प्रापत होएने किन्ने माक्स आयने ओदे ओदे 700 माक्स आयने तो बिल्कुल शौर है कि ओनू इस वार स्कॉलर्शिप मिलेगी ओ बहुत खुश है साड़े अंकल करतार सिंग जी जो ने ओना ने भी सानू पिछले हफ़ते विजट किता सी सानू मिलना आई सी साड़े वाल ओ दो दिन रहे असी तानू सारे बहुत याद कर दे हां मिस कर दे हां फटा फट शेती शेती तुसी कर आजो यौर्ज अफेक्शनेटली मोनू तुसी मोनू ना लिखना है अपना ना नहीं लिखना है नेक्स टाग गुड मैनर्स जो पारगाफ सी गया तानू हिंट्स दिद्ते हो नगे ना नई व दित10 गये अब कोई गाली तुसे अपना इपनी ला इंगवच लिख सकते हो जी हिंट्स दिते हो इने तानू एसी हिंट्स देंन आली अंसर ना लिए प्रेइभराひप रएम करना है Good manners oil the machine of life and keep it healthy. जो good manners हुने ने उसाथी life नाम दी जो machine है उन्हों एक तरहां दा Oiling करदेने ते सानु healthy राखदेने. They are necessary in every walk of life. है जो मैंने अच्छे वाले ऐसार जिंदगी थे हर पड़ावच्प जानु बहुत जरूरी हुन देने वोदी जरूरत हुन दी है सानु दे आर डबल ब्लेसिंग एक तरह दी दो ब्लेसिंग्स ने ठीक है डबल ब्लेसिंग्स ने आश्विरवाद ने उनकी डबल ब्लेसिंग्स मिल दिया ने सानु अंध्रूनी जोई मिल दा है शान्ती मिल दी है खुशी मिल दी है तो दुझ्या नों भी खुशी मिल दी है साथा गूड बहेवियर गूड बैनर्स वेक के आश्वाद ये जो अच्छी आता हूं दियाने सानु रिस्पेक्ट भी गेन करां दियाने लोग की साथा सम्मान कर देने इसलिए सानु सब दे नाल चंगी तरह बहेव करना चाहिदा है सबनू रिस्पेक्ट देनी चाहिदी है विशुड रिस्पेक्ट और एल्डर्सेंड बहुत प्लाईट भिलकनी चाहिदी है we should talk less and listen more सानु कट बोलना चाहिदा है ते जाधा सुनना चाहिदा है we should take turn in queue सानु लाइन सेर ही अपनी वारीद अंतिजार करना चाहिदा है we should never forget the civility of behavior is a moral obligation सानु कदी नहीं पुलना चाहिदा है कि साधा जो behavior है सानु अपने behavior नो टंगना रखना है साधा साधी moral duty है अपने आलेद वालेदे लोकां दे लही साधा behavior अच्छ होना चाहिदा है because असी क सुसाइटी चाहिदा है लोकी साधे एक behavior नाल टंगनी होने चाहिदे साधे moral duty बन दी है कि असी अपने behavior नाल किसी नो टंगना करिये while bad manners create bitterness, good manners give us friends जद तक सवाल आंदा है साधा बुलियां आता दा ओ साधे जिंदगी चाह कड़वाहड पार दियाने पर अच्छी आता साधे जिंदगी चाह की पार देने अच्छे friends पार देने even simple words like please and thank you settle bitter quals बहुत गंदी तो गंदी चो लड़ाई हुंदी है जए असी हो दे विच छोटे ज़े simple दो words please या thank you use कर दिये तो ओ भी खतम हो जान दियाने चगड़े खतम हो जान देने if we have good manners we can make the journey of life successfully not only for others but also for ourself जए साधे जच्छी आता माने असी अपनी जंदीगी ता जो सफर है successfully पूरा कर लांगे ना सिर्फ साधे ली बल्की लोका दे ली भी ठीक है असी जए अच्छे है असी अपने ली भी अच्छे है आसानुआ इनर पीस भी मिल रही है तासी दुझे ली भी अच्छे है तो ओननों भी खुशी मिल रही है कि ओनाना कोई अच्छा भेव कर लेया है नेक्स कम्स तवाडी ट्रांसलेशन कोई एक अटेंप्ट करनी है तन अनदर ड्रॉप फेल फिर एक होर बूंद डिग गई दिस इस दे एज अफ मशीन एम मशीन दा यूग है नेक्स्ट सानुआ अपने देश दी सेवा करनी चाही दी है we should serve our country and next is मैं पतर लिख रहां हां I am writing a letter easy, right सानुआ अपने देश दी सेवा करनी चाही दी है we should serve our country मैं पतर लिख रहां हां I am writing a letter and with this अपना असी जो साटा हैगा है practice paper या sample paper जो भी तुसी कहना चाहो इन्यों चंगी तरह समझ के solve कर रहा है इसी तरह तुसी उन्त्यारी करनी है जे video useful लगी होवे ता इन्यों like करना, share करना and subscribe to my channel सुक्षम मैं की classes all the very best, good bye, take care